दोस्तों, मैं अभिनव नेगी आप सबका स्वागत करता हूं BYJU'S Exam Prep GATE and ESE Hindi YouTube channel पर। दोस्तों, हार और जीत आपकी सोच पर निर्भर करती है। मान लो तो हार है और ठान लो तो जीत है। चॉइस आपका है कि मानना है या हारना है। दोस्तों, इस सेशन में मैं आपको बताने जा रहा हूं engineering services, IES यहां पर लिखा हुआ है। अगर मैं एग्जाम का नाम बोलूं तो एग्जाम का नाम है इंजीनियरिंग सर्विस एग्जामिनेशन। IAS यहां पर लिखा हुआ है, लेकिन अगर मैं एग्जाम का नाम बोलूं तो एग्जाम का नाम है सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन। तो मैं उसको कभी IES बोल दूंगा, कभी ESE बोल दूंगा इस सेशन में, कभी IAS बोल दूंगा, कभी सिविल सर्विस एग्जामिनेशन बोल दूंगा, लेकिन एग्जाम का नाम IAS नहीं है। सिविल सर्विस एग्जामिनेशन से IAS, IPS, IFS, Indian Audit and Account Services, बहुत सारी चीजें मिल सकती है। उनमें से एक IAS एक टॉप मोस्ट पोस्ट है जो लोग सबसे ज्यादा पसंद करते हैं। दोस्तों, इंद्रजीत सर भी आ चुके हैं हमारे सेशन के बीच में। बिल्कुल दोस्तों, इस पर्टिकुलर सेशन में हालांकि मैं गेट में पढ़ा रहा हूं, मैं engineering services में पढ़ा रहा हूं, IAS के किसी भी स्टूडेंट को मैं इस समय नहीं पढ़ा रहा हूं। ऑल्दो मेरे कुछ स्टूडेंट इस साल भी 93 रैंक एमबीएन जोधपुर से, मेरे स्टूडेंट का एक लड़की थी जो उसको गेट की उस समय कोचिंग करती थी, इंजीनियरिंग सर्विस की मैं पढ़ाता था, उनका आया है। लेकिन डायरेक्टली भी मैं पढ़ा रहा हूँ, इंजीनियरिंग सर्विस के पढ़ा रहा हूँ। लेकिन दोस्तों यकीन मानिए, जितना भी मैं इस सेशन में बोलूंगा वो सारी की सारी चीज अनबायस्ड होगी। जी हाँ, मेरे से जुड़े हुए बच्चे गेट या इंजीनियरिंग सर्विस की तैयारी करते हैं। IAS के लिए मैं डायरेक्टली कोई चीज नहीं पढ़ाता हूं, लेकिन फिर भी जितनी भी चीज होंगी वो मैं एक अनबायस्ड व्यू में कहूंगा। दोस्तों, बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जिसमें सिविल सर्विसेज ज्यादा अच्छा है। जैसे कि अगर मैं पावर की बात करूं तो सिविल सर्विस ज्यादा अच्छा है। अगर मैं बात करूं स्टार्टिंग में IES हो IAS हो, दोनों ही क्लास वन ऑफिसर हैं, दोनों ही गेस्टेड ऑफिसर हैं, दोनों ही पे लेवल टेन है। आज के समय में जो ग्रेड पे हुआ करता था पहले, आज लेवल स्केल हो गया, लेवल पे लेवल टेन है दोनों का ही, दोनों ही क्लास वन ऑफिसर हैं, दोनों ही गेस्टेड ऑफिसर हैं। लेकिन जो पर्क्स होंगी, जो पावर होगा, जो स्टेटस होगा, जो आगे जाके प्रमोशनल ग्रोथ्स होंगी, बिल्कुल निसंकोच निसंकोच कोई दोराय ही नहीं है कि वो सिविल सर्विस वाले का ज्यादा होगा। और जहां सिविल सर्विस वाला 16 साल में जॉइंट सेक्रेटरी लेवल तक पहुंचने की योग्यता रखता है और मैक्सिमम लोग बनते भी हैं, वहीं उसी लेवल तक अगर चीफ इंजीनियर इक्विवेलेंट पोस्ट में जाना है तो यहां पे 24 साल लग जाते हैं। तो जितनी भी चीजें होंगी वो मैं अनबायस्ड व्यू में कहूंगा। ऑफकोर्स यहाँ पे प्रोपोर्शनल ऑफर्स अच्छे हैं, 16 साल में ज्वाइंट सेक्रेटरी लेवल पे बन जाओगे, यहाँ पे वही 24 साल लगेंगे। और भी बहुत सारी चीजें होंगी, ऐसा नहीं कि हर चीज में ही वो अच्छा है। दोस्तों, अगर मैं ये बात करूं कि यार मेरे को वर्क लाइफ बैलेंस चाहिए, दोस्तों अगर मैं ये बात करूं कि मेरे पास मेरे पास मेरे को बहुत ज्यादा पॉलिटिकल प्रेशर नहीं चाहिए, मेरी जो जॉब हो उसमें पॉलिटिकल इंटरफेरेंस ना हो, तो फिर इंजीनियरिंग सर्विसेज भी वहां पर आगे आता है।
ठीक है, तो वो जो आंसर है वो, वो कोई व्हाइट और ब्लैक नहीं है, there is always some grey between. वो यस और नो ही है, नो नहीं है, वो उन दोनों के ही। अगर मैं बात करूं पावर का, स्टेटस का, पर्क्स का और प्रमोशनल ग्रोथ का, तो बिल्कुल IAS का कोई दूसरा, IAS का दूसरा कोई वहां पे पैरेलल कंपटीशन ही नहीं है। लेकिन अगर मैं बात करूं जॉब प्रेशर का, वर्क एनवायरनमेंट का, वर्क लाइफ बैलेंस का और पॉलिटिकल प्रेशर का, तो engineering services बेटर है उस केस में, क्योंकि यहां पर काफी पॉलिटिकल प्रेशर भी होता है। दोस्तों यही सिर्फ पॉइंट नहीं है, यही सिर्फ बिंदु नहीं है, there are many other things in which we can compare engineering services and civil services. और ये मैं आपको अश्योर दिलाता हूं कि ऑल्दो मैं डायरेक्टली यहां का टीचर हूं, लेकिन मेरा इस सेशन में सारी चीजें अनबायस्ड होंगी। लेकिन उससे पहले आप सभी स्टूडेंट से मेरा एक हार्दिक निवेदन है कि प्लीज सेशन को लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा ताकि मैक्सिमम लोग हमारे साथ जुड़ पाएं। बिल्कुल Tisha Patil, Yogesh, Rajiv, GS fast track, Kunal, Saksham Sharma, session को शेयर कर दीजिएगा ताकि मैक्सिमम लोग हमारे पास जुड़ पाए। दोस्तों एक और स्टेटमेंट बहुत फेमस है, अगर आपको सुना होगा कि ऊपर भगवान होता है और नीचे IAS होता है। और इंडिया जैसे देश में engineering services, IAS, ये बहुत ज्यादा स्टेटस वाली चीज, पावर वाली चीज मानी जाती है, क्योंकि जो IAS का चार्म है या engineering services का चार्म है, पावर है, वो आपको चार्म यूरोप के किसी देश में नहीं, वहां जो भी पोस्ट होगी इक्विवेलेंट वो नहीं, वो आपको इंडिया में ही मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे जो स्टेटस, जो पावर उसके साथ आता है वो किसी भी अन्य जॉब के साथ नहीं आता। और मैं तो आप सो बहुत सारे लोग लगते होंगे कि यार इसमें बहुत अच्छा पे होता है, इनिशियली आपको अगर मैं बात करूं साठ सत्तर हजार पे या ग्रॉस पे नब्बे हजार होता है और आगे जाके वो दो लाख, डेढ़ लाख, ढाई लाख हो जाएगा और बहुत सारे अदर बेनिफिट्स होते हैं, तो इसलिए लोग जाते हैं। मैं आप सबको, मैं आप सबको एक चीज बता दूं कि यदि आज सेंट्रल गवर्नमेंट ये डिसाइड कर लेती है कि मैं engineering services, civil services, NDA, CDS, जितने भी क्लास वन ऑफिसर होते हैं उन सब का, उन सब का मैं सैलरी बीस परसेंट कम कर रहा हूं किसी भी एक्स वाई जेड रीजन से, दोस्तों मैं यकीन मानिए अगर बीस परसेंट सैलरी कम होती है तो मैं आपको यकीन मानिए दो परसेंट भी कंपटीशन कम नहीं होने वाला है। क्योंकि इंडिया का जो बच्चा इस एग्जाम के लिए पढ़ रहा होता है ना, या इस एग्जाम के लिए लड़ रहा होता है ना, इतने टफ कंपटीशन में, वो उस पे के लिए नहीं, वो उस चार्म के लिए, वो स्टेटस के लिए काम कर रहा होता है। ठीक, मेरे को वो चार्म चाहिए, मेरे को स्टेटस चाहिए। यकीन मानिए बीस परसेंट कम करने दो सैलरी, मैं एक हाइपोथेटिकल चीज बता रहा हूं, दो परसेंट क्या पॉइंट टू परसेंट कंपटीशन कम नहीं होने वाला है, क्योंकि यहां पे जो जाता है वो चार्म, वो स्टेटस के लिए जाता है, ना कि सैलरी के लिए। दोस्तों आप सबसे फिर से एक बार बोल रहा हूं, सेशन को फटाफट से शेयर कर देना ताकि मैक्सिमम लोग हमारे साथ जुड़ पाए। बिल्कुल एमसीक्यू साहब, सिविल इंजीनियरिंग एमसीक्यू, शुभम पवार सबके। दोस्तों अगर कोई बच्चा यहां पर पहली बार मेरे को देख रहा है, कौन है ये आदमी चश्मे वाला, छोटे बाल वाला, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं मेरा नाम है Abhinav Negi, ten plus years of teaching experience, done my MTech from IIT Delhi, got all India rank one sixty four in two thousand twelve. ये सब कुछ नहीं है यार, दोस्तों मेरा नाम अभिनव नेगी हो या मेरा नाम टो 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 हो, मेरा रैंक एक सौ चौंसठ हो या मेरा रैंक एक लाख चौंसठ हजार हो, मैं आईआईटी दिल्ली से हूं या X Y Z Gupta engineering college से, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। जो मैं आपको बता रहा हूं, जो मैं आपको पढ़ा रहा हूं, वो चीज समझ आ रही है, that is much more important than all these things. दोस्तों आज वापस से साढ़े दस बजे मैं ओपन चैनल फ्लो के साथ सेशन आने वाला हूं टेन थर्टी पीएम पे, जहां पे एक ट्रिक बनाने वाला हूं फ्लो प्रोफाइल को ड्रॉ करने का। दोस्तों सेशन को शेयर नहीं किया तो अभी भी शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, नहीं तो बाद में बच्चे कहते हैं ये वाली जॉब अपडेट चली गई, ये वाली हमारा टेक्निकल सेशन चला गया, तो दिक्कत हो जाएगी। फिफ्टी मार्क्स सीरीज आने वाली है कल से। कैसा होगा इसका पैटर्न, क्या इसमें कराया जाएगा हर एक ब्रांच के लिए, चाहे वो सिविल हो, मैकेनिकल हो, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स हो, कल मैं और चंदन सर आपको बता देंगे रात को नौ बजे। तो कल नाइन पीएम पर इसका सेशन होगा बारह जून को, जिसमें इसकी पूरी डिटेल आपको बता दी जाएगी। आप टेलीग्राम पर मेरे को ज्वाइन कर सकते हैं सिविल बाय अभिनव सर पर। रेडी है सबके सब, एक फटाफट से बता दीजिए। और सबसे मेरा फिर से निवेदन है कि इस सेशन को शेयर कर देना। बहुत अगले पंद्रह से बीस मिनट में जितना भी मैंने रिसर्च किया है इस पे पिछले कई दिनों से, वो सारी चीज मैं वाइंड अप कर दूंगा। दोस्तों मेरे बहुत सारे स्टूडेंट पिछले दस सालों में engineering services क्लियर किए हैं, सिविल सर्विस एग्जामिनेशन क्लियर किए हैं, जिसमें से मैक्सिमम बच्चे मध्य प्रदेश से हैं, ठीक है। उनका डाटा, मेरे खुद के दोस्तों का डाटा, मेरे बैचमेट जो आईआईटी में थे वो मैक्सिमम लोग इंजीनियरिंग सर्विस क्लियर कर गए थे। हमारे आईआईटी दिल्ली में तेरह बच्चे थे, जिसमें से ग्यारह लोग IAS सेलेक्ट हो गए थे। तो उन सब के जो डाटा मेरे को मिला है, मैं उनसे कॉल किया, रिसर्च किया, तो वो एक डाटा, और मेरे प-, पिताजी खुद सिविल सर्वेंट है, Indian audit and account services I N S, तो उस सब रिसर्च से मैंने यहाँ पे आपके लिए जो चीज लाई है वो पंद्रह मिनट नेक्स्ट में मैं आपके साथ कंप्लीट कर दूंगा। आप सबसे बस ये आग-, आग्रह है कि सेशन को शेयर करते जाना ताकि मैक्सिमम लोग इससे बेनिफिट हो पाए। Okay, IAS versus IES, sir मैं सिविल इंजीनियरिंग दे रहा हूं, कैसा होगा इसका पैटर्न, क्या होगा जॉब प्रोफाइल, क्या होगा सर मेरा स्टेटस, कितना मेरे को पैकेज मिलेगा, कहां पे प्रमोशनल ग्रोथ ज्यादा होंगे। सर engineering services IAS में सर IAS बहुत अच्छा है, लेकिन क्या मेरे को IAS के लिए पढ़ना चाहिए सर, या मैं इंजीनियरिंग सर्विस क्लियर करने के बाद IAS जाऊं सर, या मैं डायरेक्ट IAS जाऊं सर, या मैं IAS जाऊं ना, मैं जब वो सर दोनों ही क्लास वन ऑफिसर हैं सर, दोनों ही गेस्टेड ऑफिसर हैं और सर दोनों का ही स्टार्टिंग पैकेज सेम है, तो सर मैं क्यों जाऊं उस तरफ, मैं इंजीनियरिंग सर्विस से ही सेटिस्फाई हो जाऊं। इन सारी चीजों का आंसर मैं आपको इस सेशन में बिल्कुल नहीं देने वाला। IES में जाना है कि IAS में जाना है, तैयारी आपको, तैयारी आपको पहले इंजीनियरिंग सर्विस की करनी है, बाद में IAS जाओगे, डायरेक्ट IAS जाओगे, या इंजीनियरिंग सर्विस क्लियर करने के बाद वहां जाने की जरूरत ही नहीं है क्योंकि पोस्ट में उसके आंसर मैं नहीं आपको देने वाला हूं। लेकिन मैं आपको सारे तथ्य, सारे फैक्ट, एग्जाम का नेचर, एग्जाम का किस तरीके का नेचर होता है, क्या कट ऑफ होता है, क्या पैटर्न होता है, क्या जॉब स्टेटस होता है, क्या प्रोफाइल होता है, वो सारी चीजें बताने वाला हूं। उसके बाद आप ये सब चीज खुद डिसाइड कर सकते हो, क्योंकि दोस्तों इसका कोई फिक्स आंसर नहीं है। यहां जाऊं कि यहां जाऊं, या यहां क्लियर करने के बाद यहां जाऊं, कि डायरेक्ट IAS पे जाऊं, कि यार यहां क्लियर करने के बाद वहां जाने की जरूरत ही नहीं है। इसका कोई फिक्स्ड आंसर नहीं है। ये कोई आपके पास कोई आपके पास ऐसा कोई टेक्निकल क्वेश्चंस इंजीनियरिंग का नहीं है जिसका एक आंसर आ जाएगा 22.6।
अलग-अलग बच्चों के लिए अलग-अलग सर्कमस्टेंसेस पे अलग-अलग आंसर होंगे। उन आंसर ढूँढने के लिए जितने भी फैक्ट, जितने भी पॉइंट्स, जितने भी चीजें आपको चाहिए होंगी वो मैं आपको इस सेशन में बताने वाला हूं। गॉट इट? सबके सब एक बार कमेंट बॉक्स में please everybody on the comment box give a heart sign so that I can begin the session. In this session I am again telling, I will be telling you, I will not be telling you, I will not telling you, I am repeating that what to choose. I will be telling you all those points from which you can yourself decide for your circumstances, for your situation, that either you have to choose this or this, or, or, or. After clearing this, you have to go here, or directly you go here, or, or, or. Since they are both class 1 officers, both guest officer, after clearing this, no need to go here because all these are, so all these things, all these questions in your mind, I'll be telling you in next 15 minutes from the research I have done in the past. Everybody, Ravindra, Rutvik, aspirant, okay, Ambati भाई कैसे हो, रंजन साहू, सबका स्वागत है। ओके दोस्तों, इस पूरे सेशन में ब्यूरोक्रेट वर्सेस टेक्नोक्रेट, ब्यूरोक्रेट की अगर मैं बात करूं तो सिविल सर्विसेज की बात कर देता हूं, सिविल सर्विसेज की, यहां पे इंजीनियरिंग सर्विस एग्जामिनेशन की बात करता हूं। सिविल सर्विसेज से IAS हो सकता है, आईपीएस हो सकता है, आईएफएस हो सकता है, आईआरएस हो सकता है, बहुत सारी पोस्ट आती हैं। IAS, आईपीएस, आईएफएस, आईआरएस, और जैसे मेरे पापा है I and S, Indian audit and account services, बहुत सारी चीजें होती हैं। ठीक है, तो IAS जो लोग, एक आम आदमी बोल देता है ना कि एक यूपी का आदमी, राजस्थान का आदमी, बिहार का आदमी, मध्य प्रदेश का आदमी कि IAS का एग्जाम देने हैं, IAS कोई एग्जाम ही नहीं होता, एग्जाम सिविल सर्विसेज होता है। उस सिविल सर्विस के अंदर बहुत सारी पोस्ट आती हैं। ऑफकोर्स 99.9% बच्चे IAS के लिए लड़ते हैं, क्योंकि जब उनकी सबसे अच्छी, जब सारे ऑप्शन अवेलेबल हैं तो वो IAS लेना चाहते हैं, क्योंकि पावर वहां पे बहुत ज्यादा होगी। पुलिस की पावर, आपके आईपीएस की पावर पुलिस में होगी, रेवेन्यू की पावर इनकम टैक्स में होगी, लेकिन IAS का कोई ऐसा दायरा नहीं है कि उसकी पावर वही होगी, वो जहां चाहे वहां एडमिनिस्ट्रेशन अपना घुसा सकता है। ठीक है, इंजीनियरिंग सर्विस एग्जामिनेशन से आप जा सकते हैं सीपीडब्ल्यूडी में, आईडीएस सीपीडब्ल्यूडी में आप जा सकते हैं, आप बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन में जा सकते हैं, आप मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विसेज में जा सकते हैं, आप ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में जा सकते हैं, आप पावर वाले में जा सकते हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स वाले, टेलीकम्युनिकेशन में जा सकते हैं, बहुत सारी जगह जा सकते हैं। ठीक है, अब पैकेज क्या होता है सर, और सर आपके पास जॉब प्रोफाइल क्या होता है, पावर क्या होता है, ये बता दो। साथ साथ में थोड़ा थोड़ा एग्जाम पैटर्न भी बता देना, थोड़ा कट ऑफ भी बता देना, एग्जाम का नेचर बता देना कि सर मैं वो लड़ने तो जा रहा हूं, सर मैं क्रिकेटर तो बनना चाहता हूं, लेकिन मैं तो क्रिकेट में अच्छा ही नहीं हूं सर, मैं तो स्विमिंग में अच्छा हूं, तो बेटर है कि मैं वहां क्रिकेटर बनना चाह रहा था लेकिन क्रिकेट वाली चीजों में अच्छा नहीं हूं, तो जहां मैं अच्छा हूं वहां अपने को यूज करूं। तो वो सारी चीज मैं आपको इस सेशन में बताने वाला हूं, बहुत ही ब्रीफ सेशन में। उससे पहले मैं आपको एक और चीज बता दूं सबके सबको कि जो government job होगी, यदि आप जाना चाहते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर, मोदी साहब के अंदर, भारत सरकार के अंदर, इंडियन गवर्नमेंट के अंदर, तो आपके पास दो संस्थाएं हैं जो एग्जाम लेती हैं। एक आपके पास होती है यूपीएससी, जो सारे के सारे क्लास वन ऑफिसर वाले एग्जाम लेगी, सारे के सारे क्लास वन ऑफिसर एग्जाम लेगी आपके पास यूपीएससी। और एक आपके पास एसएससी होती है जो आपके पास क्लास टू, क्लास थ्री, क्लास फोर या अन्य क्लासेस के एग्जाम लेगी। वापस से बता रहा हूं, स्टेट वाले को छोड़ दो, स्टेट वाले को छोड़ दो। यदि आपको सेंट्रल गवर्नमेंट में जाना है, इंडियन गवर्नमेंट में जाना है, भारत सरकार में जाना है, मोदी साहब के अंडर जाना है, तो आपके पास अगर आपको क्लास वन पोस्ट चाहिए तो यूपीएससी होगी, और class two, class three, class four चाहिए तो एसएससी होगी। अब आपके पास सारी सरकार की संस्था बता रहा हूं आपको मैं। अब आपके पास अगर आपको यूपीएससी में क्लास वन वाली पोस्ट, जितने भी ऑफिसर वाली पोस्ट होगी ना, गेस्टेड ऑफिसर वाली क्लास वन वाली पोस्ट, वो यूपीएससी लेगी। अब यूपीएससी ऐसा नहीं कि सिर्फ सिविल सर्विसेज लेती है, यूपीएससी ऐसे नहीं कि सिविल सिर्फ सिविल सर्विसेज लेती है, ये सिर्फ इंजीनियरिंग सर्विस एग्जामिनेशन लेती है। यूपीएससी बहुत सारे एग्जाम लेती है भाई, एनडीए लेती है, मैं भी चार पांच बार रिटर्न निकाला हूं, इंटरव्यू मेरा एक ही बार गया था, पहली बार बैंगलोर मेरा पड़ा था, एसएसबी नहीं हुआ था, पहले दिन ही बाहर हो गया था मैं। उसके बाद बाद में देता रहा क्योंकि उस समय पचास साठ रुपए का फॉर्म आता था, लेकिन गया नहीं इंटरव्यू देने। सीडीएस होता है, एएफएमसी होता है आपके पास, इंडियन इकोनॉमिक सर्विसेज होता है, IES एक्चुअली में इंडियन इकोनॉमिक सर्विस, हमारे वाले का नाम ईएससी है, ठीक है। असिस्टेंट कमांडेंट वाली एग्जाम होती है, बहुत सारी, जितनी भी क्लास वन पोस्ट होगी भारत सरकार में, सेंट्रल गवर्नमेंट में, इंडियन गवर्नमेंट में, स्टेट गवर्नमेंट की बात नहीं कर रहा हूं, उसका एग्जाम लेने वाली जो बॉडी है यूपीएससी, जो दिल्ली में शाहजहां रोड पे इंडिया गेट के पास। अब सेंट्रल गवर्नमेंट में ही अगर आपको class two, class three, class four में जाना है, जैसे कि आपके पास सीजीएल का एक एग्जाम होता है, ये मेरी वाइफ ने सीजीएल निकाला था पहले, ठीक है। सीजीएल का एग्जाम आपके पास होता है, कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल, या कोई भी दे सकता है भाई, बीए, बीटेक, बीएससी, एमएससी सब दे सकते हैं, बीकॉम सब दे सकते हैं। तो ये जितनी भी एग्जाम होंगी एसएससी लेगा, class two, class three, class JEE वाला एग्जाम एसएससी आपके पास लेगा, और टेंथ लेवल, ट्वेल्थ लेवल, बहुत सारे और एग्जाम होते हैं, मल्टीपल एग्जाम होते हैं, ठीक है। तो क्लास वन के लिए यूपीएससी लेता है, इसके लिए एसएससी लेता है। अभी जो हम बात कर रहे हैं इस पर्टिकुलर सेशन में, वो सिविल सर्विसेज और इंजीनियरिंग सर्विस एग्जामिनेशन की बात कर रहा हूं। क्या आप बच्चे मेरे को कमेंट बॉक्स में एक चीज बता पाओगे, मजेदार चीज, मैं अपने बहुत सारे सेशन में भी कहा हूं, भारत सरकार, अभी स्टेट गवर्नमेंट को हटा दो, भारत सरकार में सेंट्रल गवर्नमेंट से जाते हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट में क्लास वन चाहिए तो यूपीएससी एग्जाम करने, यूपीएससी एक एग्जाम कंडक्टिंग अथॉरिटी है, यूपीएससी एग्जाम नहीं, यूपीएससी लोग जनरली ना एक इंजीनियर को ना गांव में, बताओ कौन सा इंजीनियर समझते हैं, बताओगे बच्चे कमेंट बॉक्स में, साहू साहब, Durga Prasad, Durga Prasad, can you tell me that in India, if you go to a village, suppose my village in Uttarakhand, if you say that you are engineer, then which engineer do you think that you are? Civil, mechanical, computer है क्या? जैसे ही आप गांव में जाते हो, as soon as you go to the village, okay, my English is over, I get 2 GB, I, I got that every day na, like in real <laughs> Jio data. Okay, just kidding. तो जैसे ही आप इंजीनियरिंग में गांव में जाते हो, इंजीनियरिंग मतलब ज्यादातर समझ आता है कि वो आप पुल बनाओगे, you'll make a road, you'll make a rail, civil engineer समझा जाता है, ठीक है। उसी तरीके से जब भी कोई आदमी बोलता है कि मैं यूपीएससी की तैयारी कर रहा हूं, तो उसको सिविल सर्विसेज समझ लिया जाता है, जबकि बेटर वर्ड सिविल सर्विस होगा, क्योंकि यूपीएससी तो बहुत सारे एग्जाम होते हैं भाई। यूपीएससी की तैयारी करना, एनडीए की तैयारी करना भी हो सकता है, लेकिन इंडिया में आमतौर पर सिविल सर्विस को यूपीएससी बोलते हैं, ठीक है। तो यूपीएससी को एग्जाम नहीं है, यूपीएससी एग्जाम कंडक्ट करने की बॉडी है जो एग्जाम कंडक्ट करती है, बहुत ही ट्रांसपेरेंट है और लगभग नील नील ना के बराबर इसमें दाग लगे हैं आज तक। एसएससी की बात करूं तो कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल वालों का बच्चा भी पैदा हो गया भाई, बच्चों का नामकरण भी हो गया, बच्चों का मुंडन भी हो गया, रिजल्ट ही नहीं आता है इनका कभी कभी।
और खासकर ये जेई के साथ नहीं हुआ है, लेकिन कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल जिसमें बीए बीएससी सब दे सकते हैं, इनके साथ हो चुका है ऐसा, ठीक है। तो ज्यादा अच्छा, ज्यादा ट्रांसपेरेंट, जिसमें ये तो नहीं कहूंगा कि दाग नहीं लगाया आज तक, क्योंकि कुछ यूपीएससी के चेयरमैन में मैं नाम नहीं लेना चाहूंगा यहाँ पे पब्लिक प्लेटफॉर्म पर, कुछ हुआ है, लेकिन मोस्टली ये ट्रांसपेरेंट है। वहां पे फिर भी बहुत सारी दिक्कतें चल रही हैं, होपफुली आने वाले समय में वो कम होंगी। बिल्कुल बिल्कुल राकेश सर भी इसके साथ हमारे साथ आ चुके हैं। एक बार सब लोग लाल, पीला, काला, नीला, हरा, गुलाबी, बैंगनी दिल बना दीजिए। राकेश सर अभी कोटा में है। ओके, इसके बाद सेशन शेयर करते रहना सबके सब, ठीक है। तो भाई एसएससी ये ऐसा हो गया, एग्जाम लेता है, यूपीएससी लेता है, इंडियन गवर्नमेंट की बात होगी, class one, class two, class three, class four. अब ये बीटेक वीटेक का मतलब नहीं है भाई, सिविल सर्विस कोई बच्चा दे सकता है। आपको पता है सिविल सर्विस के लिए क्वालिफिकेशन क्या चाहिए? Any graduate, BA, BCom, BSc, कोई भी, बीबीए, कुछ भी, मिनिमम क्वालिफिकेशन से 33% आपका यूनिवर्सिटी मानता है पास, और 33% चाहिए। इंजीनियरिंग सर्विस भाई पीएसयू को चाहिए, आईओसीएल, एनटीपीसी, एचपीसीएल को 60%, 65%, पावर ग्रिड को 70%। इंजीनियरिंग सर्विस एग्जामिनेशन में क्या चाहिए? सिर्फ पास। जैसे मेरे जैसा लड़का 5 साल में बीटेक किया है, मेरे 70% नहीं है, पैंसठ पॉइंट कुछ परसेंट है, तो मेरे जैसा लड़का एलिजिबल है यहाँ। इसी में 33% होते तब भी एलिजिबल था, 5 साल में बीटेक किया, अगर 7 साल में किया होता तब भी एलिजिबल था, ठीक है। तो ये सेंट्रल गवर्नमेंट में जाने के तरीके हो गए, एक यूपीएससी, एक एसएससी। अच्छा, अगर आपको स्टेट गवर्नमेंट में जाना है तो जनरली जो एग्जाम कंडक्ट करता है वो स्टेट पीएससी। अगर मैं बात करूं यूपी की तो यूपी पीएससी, यूपी पीएससी का कल एग्जाम है एक, ठीक है। अब इसका हरियाणा की बात करूं तो हरियाणा पीएससी, अगर मैं राजस्थान की बात करूं तो आरपीएससी, ठीक है। तो यहां से भी एडमिनिस्ट्रेटिव लोग बनते हैं, पर वो स्टेट के होंगे। उसका नाम जैसे आपने सुना होगा आरएएस, राजस्थान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज, पर वो स्टेट का आदमी होगा, ठीक है, मुख्यमंत्री के अंडर आ रहा होगा वो आदमी, ठीक है। तो अब आपके पास ऐसा ऐसा है, सेंट्रल गवर्नमेंट हो गया, स्टेट गवर्नमेंट हो गया। अच्छा अब सुनो, अब जो मैं जान रहा हूं कमेंट बॉक्स में अभी तक मैक्सिमम लोग इंजीनियर होंगे, कमेंट बॉक्स में मैक्सिमम लोग इंजीनियर होंगे, तो हम क्या सोचते होंगे वो कि यार मध्य प्रदेश पीएससी है या यूपी पीएससी है, तो आप लोग तो असिस्टेंट इंजीनियर का एग्जाम देते हो वहां पर इरिगेशन डिपार्टमेंट में, पब्लिक डिपार्टमेंट में, या हेल्थ डिपार्टमेंट में, या किसी भी पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट में। लेकिन भाई जो पीएससी है ना वो बहुत सारे और एग्जाम भी लेती है, मतलब वो बीए वालों के लिए भी लेती है। R R S Rajasthan administrative services RPSC से होता है, उसमें बीटेक की रिक्वायरमेंट नहीं है। जिस तरीके से यूपीएससी एग्जाम लेती है इंजीनियर्स के लिए, ये इंजीनियर्स के लिए हो गया और ये जनरल हो गया, ये जनरल हो गया, कोई भी दे सकता है। इसी तरीके से स्टेट सर्विस एग्जामिनेशन भी भाई इंजीनियर्स के लिए भी जनरल भी लेगी, दोनों की पोस्ट सेम होगी, ठीक है। इंजीनियरिंग के लिए भी लेगी, जनरल के लिए भी लेगी, इंजीनियरिंग के लिए भी लेगी, जनरल के लिए भी लेगी, इंजीनियरिंग के लिए छत्तीसगढ़ पीएससी इंजीनियर्स के लिए भी होगा, जब उसको असिस्टेंट इंजीनियर चाहिए होगा पीडब्ल्यूडी में, या उसको असिस्टेंट इंजीनियर चाहिए होगा सिंचाई में, इरिगेशन डिपार्टमेंट में, तो वो भाई आपके पास इंजीनियर को लेगी। लेकिन जब उसको नॉर्मल एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस के लिए चाहिए, छत्तीसगढ़ एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज, तो वो नॉर्मल आदमियों के लिए भी लेगी। समझ रहे हो बात की नहीं? मणिपुर पब्लिक, अरे यार एमडी मुस्तकिन, मैं कितने एग्जाम्पल लिखूंगा, समझ रहे हो सबके सब?
Everybody please put a heart sign if you are getting me. Everybody please put a heart sign if you are getting me. And guys, come on, come on guys, everybody share the session to everybody. So मैं अभी इसमें कहीं पे भी पीएसयू की बात नहीं किया हूं, पीएसयू गेट से ले लेता है, खुद का एग्जाम ले लेता है। मैं स्टेट पीएसयू की भी बात नहीं किया हूं इसमें कहीं पे भी। भाई लोगों को सबको पता है एनटीपीसी, आईओसीएल, एनएचपीसी, एचपीसीएल, ओएनजीसी, हम तो उसमें जाएंगे, हम तो उसका फॉर्म का इंतजार करेंगे। अरे भाई स्टेट पीएसयू भी होते हैं यार। टेरी टीएचडीसी उत्तराखंड मेरे गांव का टेहरी हाइड्रल डैम कॉर्पोरेशन पीएसयू है, आईओसीएल के बराबर पैकेज देता है, बच्चे फॉर्म ही नहीं भरते हैं। ढाई हजार रैंक वाले का जनरल कैटेगरी में हो जाता है, क्योंकि किसी बच्चे को पता ही नहीं, किस बच्चे को यहाँ पे कमेंट बॉक्स में पता था, किस बच्चे को यहाँ कमेंट, कमेंट बॉक्स में बताना पता था टीएचडीसी के बारे में, टेहरी हाइड्रल डैम कॉर्पोरेशन पीएसयू है, ढाई हजार रैंक वाले का हो जा रहा है। क्यों? क्योंकि बच्चा फॉर्म ही नहीं भर रहा है, बच्चे को पता ही नहीं है, सबको आईओसीएल एनटीपीसी क्या हुआ है, ओएनजीसी क्या हुआ है। ऐसी एसजेयू सतलुज जल विद्या, विद्युत विकास निगम लिमिटेड हिमाचल में, खैर उसका मैं गेट के थ्रू नहीं बोल रहा हूं, उसका खुद का अपना एग्जाम होता है, ठीक है। तो सर बहुत सारे स्टेट पीएसयूज भी हैं। मैं भी पीएसयू, स्टेट पीएसयू, बैंक वैंक की बात नहीं कर रहा हूं, मैं प्योर गवर्नमेंट की बॉडी की बात कर रहा था। तो ये तो आपके पास हो गया, समझ गए कि भाई यूपीएससी मतलब सिर्फ सिविल सर्विसेज नहीं है, यूपी मतलब यूपीएससी मतलब कोई भी सेंट्रल गवर्नमेंट में, भारत सरकार में, इंडियन गवर्नमेंट में क्लास वन पोस्ट। ओके, समझ गए बच्चे। अब मैं आगे चल, चलता हूं तो आपको, अब मैं आगे आ रहा हूं, बताऊं किस चीज पे, अब मैं आगे आ रहा हूं कि आपको इंजीनियरिंग सर्विस चुनना चाहिए या आपको सिविल सर्विस चुनना चाहिए। ये उन बच्चों के लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है जो अभी तैयारी स्टार्ट करने वाले हैं या स्टार्ट किए हुए सिर्फ एक दो महीने हो चुके हैं। लेकिन उन बच्चों के लिए जिनको स्टार्ट किए हुए पांच महीने, छह महीने, आठ महीने हो चुके हैं, ये जो ड्रॉपर हैं, उन बच्चों के मन में ये आता होगा कि यार मैं अभी इंजीनियरिंग सर्विस की तैयारी तो कर रहा हूं, लेकिन अगर मेरा क्लियर हो जाएगा तो उसके बाद सिविल सर्विस का अटेम्प्ट देना है कि नहीं देना। तो आगे की जितने भी मैं पांच दस मिनट तक बात करूंगा वो उन बच्चों के लिए भी इंपॉर्टेंट होगा जो बच्चे इंजीनियरिंग सर्विसेज और सिविल सर्विस में एक को चुनना चाहते हैं, अभी अपनी प्रारंभिक, अभी अपनी इनिशियल स्टेजेस पे हैं, how to either to choose ESE और एएस सिविल सर्विसेज, और those who are completed five to six months, they want to know that if I am clear, if I am attempting for engineering service examination, that if I clear it, then after that should I go to civil service examination or should I not? That I am telling you. I will not be telling you the answer, guys. I'll not be telling you the answer. I'll t-, because answer for, answer for what is the name? Subhajit may be different, answer for Relax may be different, answer for Aman may be different, answer for Saurabh Sharma may be different. So I'm telling you the facts, I'm telling you the points, I'm telling you the conclusions, I'm telling you the status, I'm telling you the package, I'm telling you the job profile, I'm telling you the examination nature, is, is it suitable to you or not? You can decide yourself. English over now, 2 GB over. Okay, now just kidding. अगर मैं बात करूं ESE और AS की, एग्जाम नेचर की, एग्जाम किस तरीके का होता है और एग्जाम की रिक्वायरमेंट की, ठीक है। अभी इधर मत देखो यार, तो, तो लड़के जो टीचर बता रहा है वो नहीं देखेंगे, टीचर का थोपड़ा नहीं देखेंगे, या जो पढ़ा हुआ है वो देखते रहेंगे कि क्या क्या लिखा हुआ है। सुनना, बिल्कुल युवराज एक बार सेशन को शेयर कर देना यार। अब ईएससी की बात करूं तो देखना, ईएससी में जो एग्जाम नेचर होता है, रिक्वायरमेंट होता है, आपको टेक्निकल नॉलेज से लड़ना है। 1300 मार्क्स का इंजीनियरिंग एग्जाम होता है, जिसमें से आपके पास 1100 मार्क्स, अगर मैं इंटरव्यू को गिनूं तो टेक्निकल होगा, सिर्फ प्रीलिम्स वाला 200 मार्क्स नॉन टेक्निकल होगा। उस 200 मार्क्स नॉन टेक्निकल में भी यार 10-15 मार्क्स का मैथ आना है, 10-15 मार्क्स का एप्टीट्यूड आना है। तो आप समझ सकते हो कि लगभग लगभग 90% इसमें टेक्निकल है इंजीनियरिंग सर्विस एग्जामिनेशन में। Engineering service examination answer important है भाई, मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट कितना है और गेट का आंसर कितना आ रहा है मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स वालों के लिए, ठीक है। एसएफडी में मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट कितना आ रहा है, शेयर फोर जीरो किस जगह पे हो रहा है सिविल मैकेनिकल के लिए। तो आपके आंसर इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, ऑब्जेक्टिव में भी सब्जेक्टिव में भी। यहाँ पे कुछ और इंपॉर्टेंट होगा, आंसर के अलावा भी इंपॉर्टेंट यहाँ पे कुछ और होगा सिविल सर्विस में बताऊंगा। अब ना ये वाला पॉइंट समझ रहे हो, इस वाले पॉइंट का कॉन्सेप्ट समझाता हूं भाई। अगर तुम मेरे सेशन देखोगे ना, चाहे वो टेक्निकल हो या वो टेक्निकल नहीं भी हो, तो मैं कोई पॉइंट आपको बताऊंगा तो लॉजिकल आंसर से बताऊंगा। सुनना, interview don't create much difference. Sir ये क्या बोल दिया हमने, ये तो हमने यूट्यूब में कहीं सुना ही नहीं सर, ये तो हमारे टीचर ने बोला ही नहीं। अब सुनो, प्रूफ दे रहा हूं, प्रूफ दे रहा हूं भाई। पहला स्टेज आपके पास होता है 500 मार्क्स का ऑब्जेक्टिव, जो यहां क्लियर करता है। कट ऑफ भी बताऊंगा अभी, पिछले इस साल की कट ऑफ किसी को नहीं पता होगी, अभी कट ऑफ भी बताऊंगा। दूसरे में वो देता है 600 मार्क्स का सब्जेक्टिव, और तीसरे स्टेज अगर यहां तक पहुंच जाता है, तीसरे स्टेज तक, तो दिल्ली शाहजहां रोड पे पहुंचता है, जहां पे 200 मार्क्स का पर्सनल इंटरव्यू देता है। पर्सनल इंटर, तुम्हारे अंदर झांक के देखेगा वो आदमी सही हो कि नहीं तुम, इंटरव्यू, इंटरव्यू। अब दोस्तों अगर मैं आपको बताऊं ना, तो देखो सिलेक्शन सबसे होता है, रैंक सबसे होता है, लेकिन जो बच्चे, ध्यान सुनना, ध्यान सुनना, जो बच्चे वास्तव में तैयारी करते हैं उन बच्चों का यहां पर स्टैंडर्ड डेविएशन बहुत कम होता है। स्टैंडर्ड डेविएशन मतलब समझते हो कि मार्क्स कितने दूर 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 फैले हुए हैं। यहां पे जो, मैं उनकी बात नहीं कर रहा हूं जो जीरो ला रहे हैं, जो पढ़ ही नहीं रहे, मैं उनकी बात कर रहा हूं कि जो पढ़ते हैं, सीरियस अटेम्प्ट देते हैं, तो उनका स्टैंड बहुत बहुत ज्यादा आपको डिफरेंस नहीं मिलेगा। एक बच्चे के 250 मिल जाएंगे, एक बच्चे के 270 मिल जाएंगे, एक बच्चे के 260 मिल जाएंगे, एक बच्चे के 235 मिल जाएंगे। 280 290 से ऊपर गिनती के 15-20 बच्चे होते हैं, 200 से नीचे हजारों बच्चे होते हैं। मैं उनकी बात नहीं कर रहा हूं, सीरियस वाले बंदों की बात कर रहा हूं। तो मैक्सिमम बच्चे जो सीरियस अटेम्प्ट देते हैं 230 से 270 के बीच में, 260 के बीच में अटकते हैं, 230 से 260 के बीच में। उसमें से 240 245 कट ऑफ चल जाती है, कुछ बच्चे सिलेक्ट हो जाते हैं, कुछ बच्चे नहीं हो पाते मेंस के लिए। इंटरव्यू में आपके पास इतिहास है कि बासठ मार्क्स से कम नहीं आए, हाईएस्ट 170 172 पहुंच चुका है, लेकिन मैं आपको बता दूं मैक्सिमम लोगों का जो इंटरव्यू में 110 से 140 के बीच में आता है। मतलब आप किसी से 15-20 मार्क्स ऊपर हो जाओगे, किसी से 15-20 मार्क्स नीचे हो जाओगे। यहां पे भी बहुत फर्क नहीं पड़ना। ऐसा नहीं होता किसी को एक सौ बानवे मिल गए, किसी को 33 मिल गए। मेरे ख्याल से सिर्फ अटेंड होने का ही कुछ मार्क्स है, शायद साठ छप्पन पचपन मार्क्स तो अटेंड होने का ही है, तो मुंह नहीं भी खोलोगे तब भी मार्क्स मिलेगा उतना।
ठीक है, तो आपका इंटरव्यू में कभी भी डिफरेंस नहीं आएगा। लिस्ट आती है, यूपीएससी देता है यूपीएससी डॉट जीओवी डॉट इन में। इंटरव्यू में देखोगे एक बच्चे के 15 मार्क्स ज्यादा, एक बच्चे के 15 मार्क्स कम। कभी भी ऐसा नहीं देखोगे कि एक बच्चे ने दूसरे बच्चे से, एक रैंक वाले ने दूसरे रैंक वाले से 80 मार्क्स का लीड ले लिया इंटरव्यू में, यहां नहीं देखोगे, यहां सिविल सर्विस में भी आएगा। लेकिन जो सब्जेक्टिव एग्जाम होता है, यहां पे एक बच्चा दूसरे से 150 मार्क्स या 100 मार्क्स ऊपर या नीचे ले लेता है। सब्जेक्टिव एग्जाम खेल लेता है यहां पर, ठीक है, सब्जेक्टिव एग्जाम यहाँ पे खेल देता है। यहाँ पे आप ऑब्जेक्टिव में बहुत डिफरेंस नहीं पाओगे बच्चों में, पर्सनल इंटरव्यू में ज्यादा डिफरेंस नहीं पाओगे, सब्जेक्टिव यहाँ पे खेल लेता है, ठीक है। तो इंटरव्यू का, इंटरव्यू इंपॉर्टेंट है यार। जो बच्चा सिर्फ 5 मार्क्स से रह जाता है, इंटरव्यू में 5 मार्क्स ज्यादा आ जाते हैं तो क्लियर हो जाता है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि इंटरव्यू इंपॉर्टेंट नहीं है यार, समझो बात को। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि ऑब्जेक्टिव इंपॉर्टेंट नहीं है, मैं ये कह रहा हूं कि जो आप एक दूसरे बच्चे से लीड लेता है बच्चा, जो बच्चे क्लियर करते हैं उनकी बात कर रहा हूं, वो हमेशा सब्जेक्टिव में लीड लेते हैं, देखिए दूसरे बच्चों से। अच्छा, व्हाट टू चूज बताऊंगा अभी, ईएसई में और एएस में क्या चूज करना है ये बताऊंगा। अब चलते हैं IAS की तरफ, सिविल सर्विसेज की तरफ। दोस्तों यहां पर सिर्फ आपको टेक्निकल चाहिए, 1300 में से 1100 का तो टेक्निकल ही आने वाला है, लेकिन यहाँ पे आपको वास्ट नॉलेज चाहिए। यहाँ पे आपको ना कि सिर्फ आपके ऑप्शनल सब्जेक्ट, ऑप्शनल आपकी मर्जी, आप मैथ्स रखो, फिजिक्स रखो, आप ऑप्शनल आपकी मर्जी, आप हिस्ट्री रखो, ऑप्शनल आपकी मर्जी है कि ज्योग्राफी रखो, पब एड रखो, कुछ भी रखो, लेकिन यहाँ पे आपको हर एक फील्ड की वास्ट नॉलेज चाहिए होगी। अगर वहां पे करंट इश्यू, करंट, अ, कोविड चल रहा है या अमेरिका में इकोनॉमिक क्राइसिस चल रही है, तो उसकी भी नॉलेज आपको चाहिए होगी यहाँ पे IAS में, ठीक है। यहाँ पे सिर्फ टेक्निकल नॉलेज, यहाँ पे हर चीज की नॉलेज चाहिए भाई, हर चीज मतलब हर चीज, मतलब वो एग्जाम में अगर रिक्वायरमेंट नहीं भी है ना तब भी जरूरी है। सर तुम पागल हो गए क्या, रात को 8 बजे क्या, क्या करके आए हो भाई, तुम ऐसे पागल वाली बात कर रहे हो सर। तुम कह रहे हो सर, आप कह रहे हो कि जहां पे जो सब्जेक्ट की रिक्वायरमेंट नहीं है उसकी भी, उसकी भी जरूरत चाहिए। क्यों बताता हूं, क्योंकि यहां पर, यहां पर आंसर इंपॉर्टेंट है, बताया था ना, यहां पर आंसर राइटिंग स्किल भी इंपॉर्टेंट है और वो उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना आंसर है। मतलब एक क्वेश्चन था, उसका कुछ आंसर था कि पानीपत का युद्ध क्यों हुआ, उसका आंसर दो बच्चों को पता था, एक आपके पास, अ, उसका आंसर आलिया भट्ट को भी पता था, उसका आंसर आपके पास दीपिका पादुकोण को भी पता था, दोनों को पता था कि पाली, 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 पाली में ही क्यों हुआ। लेकिन हो सकता है कि आलिया भट्ट ने बहुत अच्छी तरीके से आंसर लिख दिया और इसने उतनी अच्छी तरीके से आंसर नहीं लिखा, आंसर तो उन्होंने सेम लिखा, और लेकिन आलिया भट्ट ने हो सकता है कि आंसर देते हुए कुछ फैक्ट्स, कुछ चीजें यूज कर ली जो हो सकता था यूपीएससी का सिलेबस नहीं था। एवरी फील्ड क्यों कह रहा हूं, क्योंकि आपका हो सकता है कुछ सिलेबस में नहीं हो सिविल सर्विसेज में, लेकिन जो सिलेबस में है उन चीजों के आंसर लिखने में आपको वो विदाउट सिलेबस वाली चीजें हेल्प कर रही है। समझिए क्यों बोल रहा था मैं, क्यों बोल रहा था, यहाँ पे हर चीज पता होनी चाहिए, जो सिलेबस में नहीं है वो भी पता होनी चाहिए, क्योंकि जो सिलेबस में है उससे जो क्वेश्चन आएगा उसका जो तुम आंसर लिखोगे उस आंसर में अगर तुम कुछ बाहर की नॉलेज जो विदाउट सिलेबस भी था वो भी ऐड करोगे तो तुम्हारा आंसर इंपॉर्टेंट होगा। तो यहाँ पे आंसर इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे आंसर राइटिंग स्किल्स इंपॉर्टेंट है। भाई तुम यहाँ पे बीम डिजाइन करने का जो स्टेप्स है वो लिख दो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन यहाँ पर आपके राइटिंग स्किल्स और आंसर दोनों ही इंपॉर्टेंट होने चाहिए।
इंटरव्यू यहाँ पे सिग्निफिकेंट क्रिएट डिफरेंस करता है। मतलब ये नहीं कह रहा हूं कि यहाँ पे 275 मार्क्स का इंटरव्यू होता है, लेकिन एक बच्चा दूसरे बच्चे से 50-60 मार्क्स का लीड लेता है यहाँ पे, यहाँ पे नहीं लेता है उतना। व्हाट टू चूज करना है, अभी वो आपको मैं व्हाट टू चूज में और भी बहुत सारी चीजें आएंगी, उनके हिसाब से बताता हूँ। अभी एग्जाम नेचर बताया, तो क्या पता चला एग्जाम नेचर में कि आपके पास engineering services में टेक्निकल पेपर आएगा, यहाँ पे सब कुछ आएगा, यहाँ पे आंसर इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे आपके पास आंसर राइटिंग स्किल्स भी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे जितना सिलेबस है उतना पढ़ोगे तो काम चल जाएगा, यहाँ पे सिलेबस के अलावा भी पढ़ना पड़ेगा क्योंकि सिलेबस का जो क्वेश्चन आएगा उसका जो तुम आंसर लिखोगे उसमें अगर तुम्हारे पास कुछ बाहर की नॉलेजेस भी हैं या तथ्य हैं या फैक्ट हैं वो भी इंसर्ट करोगे तो आंसर और अलंकारित हो जाएगा और अच्छा हो जाएगा। ठीक है, चूज क्या करना है बताऊंगा। अच्छा, अब जॉब प्रोफाइल के बारे में बताते हैं। अभी तो, तो फिर एक तो तुम इसको खोल दूंगा ना, तुम उसको देखने लग जाते हो, ध्यान देना सबके सब। दोस्तों एक बार सेशन को शेयर करते चलना सबके सब, सेशन को लाइक और शेयर करते चलना सबके सब। अच्छा, अब आगे आते हैं जॉब प्रोफाइल Engineering Services में टेक्निकल रहेगी, आपका जो काम रहेगा या तो टेक्निकल रहेगा या तो टेक्निकल को एग्जीक्यूट करने वाले का रहेगा। मेरे को सपोज मैं सिविल इंजीनियर हूं, मेरा IAS में सिलेक्ट हो गया, तो अब मेरा ये काम नहीं रहेगा कि मैं यार वो कॉलम बनाऊंगा या रीइंफोर्समेंट करूंगा ना, मेरा ये काम रहेगा, हो सकता है कि मैं डिजाइन भी करूं, हो सकता है कि मैक्सिमम टाइम मेरा काम ये रहे कि टेक्निकल टाइम को मैं सुपरवाइज कर रहा हूं, वो तो आउटसोर्सिंग पे काम दे दिया, ठीक है, सीपीडब्ल्यू ने किसी को काम दे दिया, रेलवे ने किसी को काम दे दिया, वो आदमी काम कर रहा है, तो मोस्ट ऑफ द टाइम्स मैं वो डिजाइन नहीं कर रहा हूँ, या डिजाइन को चेक भी कभी कभी कर रहा हूँ, मोस्ट ऑफ द टाइम्स मैं उसको एग्जीक्यूट कर रहा हूँ कि वो सही कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। ठीक है, इसके बाद आपके पास इंजीनियरिंग सर्विस का जो प्लस पॉइंट है, हालांकि ज्यादा प्लस पॉइंट सिविल सर्विस के साथ एग्री कर रहा हूं, तभी तो इंडिया में स्टेटमेंट है कि ऊपर भगवान होता है और नीचे IAS होता है। ठीक है, तो आपके पास लेकिन यहां का एक प्लस पॉइंट क्या है कि यहाँ पे पॉलिटिकल प्रेशर नहीं है, और जो सिविल सर्विसेज वाली भी चीज है ना, उसमें IAS में पॉलिटिकल प्रेशर है हद से ज्यादा, आईपीएस में पॉलिटिकल प्रेशर है, Indian audit and account service में पॉलिटिकल प्रेशर उतना ज्यादा नहीं है। ठीक है, यहाँ पे Indian Engineering Services में भी आपके पास पॉलिटिकल प्रेशर नहीं है। पे लेवल 10 है। देखो पहले ना ग्रेड पे हुआ था करता था सैंतालीस सौ, तिरपन सौ, तिरसठ सौ, क्लास वन वाले का मेरे को याद नहीं आ रहा, शायद तिरसठ सौ ऐसा कुछ हुआ करता था, अभी वो हटा दिया, अभी लेवल पे, पे लेवल 10 कर दिया गया है। ठीक है, इसको पॉलिसी एग्जीक्यूट करनी है, इसको बता दिया जाएगा कि भाई मेट्रो बनाएंगे हम दिल्ली से, या दिल्ली में इस एरिया से इस एरिया तक मेट्रो बनाएंगे, या बेंगलोर मेट्रो बनाएंगे, या लखनऊ मेट्रो बनाएंगे, इसको बता दिया जाएगा, उसको एग्जीक्यूट करना है। बताएगा कौन? ये भाई साहब। तभी तो कह रहा हूं ज्यादा पावर इनकी है। हालांकि मैं इसको पढ़ाता हूं, मैंने पहले कहा था ना अनबायस्ड व्यू दूंगा, अनबायस्ड व्यू दूंगा, तो ज्यादा पावर इनकी है। ये आपके पास एडमिनिस्ट्रेटिव काम होगा, ये टेक्निकल काम होगा, इसका पॉलिटिकल इंटरफेरेंस रहेगा। अब पॉलिटिकल इंटरफेरेंस में आदमी कभी कभी रात को टेंशन में रहता है कि मिनिस्टर साहब डांटेंगे, ये होगा, लेकिन उसके बेनिफिट्स भी होते हैं। बेनिफिट्स कैसे होते हैं सर बताना सर, कुछ गलत बात तो नहीं कर रहे? नहीं भाई गलत बात नहीं कर रहा हूं।
देखो डीएम आपने सुना होगा, किस किस ने सुना है कमेंट बॉक्स में बताना यार। डीएम आपने सुना होगा, किस किस ने सुना है कमेंट बॉक्स में बताना। डीएम आपने सुना होगा, किस किस ने सुना है कमेंट बॉक्स में बताना एक बार। डिस्ट्रिक्ट मैनेजर्स IAS है ना। अब आपको लगता है डीएम तो बहुत बड़ा होता है, है ना। अद्विका, नीलेश, हैंडबुक, तेजस, आपको लग, लगेगा कि डीएम तो बहुत बड़ा होता है। अरे डीएम तो IAS जो 21 साल का लड़का, 22 साल का लड़का जब IAS सिलेक्ट होता है, मसूरी में 8 महीने 6 महीने की ट्रेनिंग करता है, उसके बाद डीएम उसे बना दिया जाता है यार। 22 साल के लड़के, 24 साल के लड़के को जो भी सिलेक्ट होता है, 22 साल में सिलेक्ट हो रहा है, 24 में हो रहा है, 26 में हो रहा है, 28 में हो रहा है। डीएम तो मतलब दे दिया, लोग खेल लो यार, खेल लो, वहां पे कुछ लोग होंगे 22,000 24,000 लोग, खेल लो उनके साथ, ठीक है। डीएम तो मतलब यार आप डीएम बहुत बड़ी, मतलब डीएम बड़ी पोस्ट है, लेकिन सिविल सर्वेंट के लिए बड़ी पोस्ट नहीं है, क्योंकि वो तो at the time of joining ले लेता है, उसकी पहली पोस्ट हो गई यार डीएम तो। डीएम तो ऐसे हो गया, लोग खेल लो जिला जिला, खेल लो 22,000 लोगों के साथ, ठीक है। आदमी जब एक civil service retire, civil service officer retirement के समय पे होता है, जैसे कि मेरे पिताजी हैं अभी, उस समय एक सिविल सर्वेंट पहुंचता है सेक्रेटरी लेवल पर। मैं मिनिस्टर का सेक्रेटरी नहीं बोल रहा हूं, मिनिस्ट्री का सेक्रेटरी बोल रहा हूं। मैं डिफेंस मिनिस्टर का सेक्रेटरी नहीं बोल रहा हूं, डिफेंस मिनिस्ट्री का सेक्रेटरी बोल रहा हूं। चाहे वो सेक्रेटरी है, वो चाहे जनरल सेक्रेटरी है, चाहे वो ज्वाइंट सेक्रेटरी है, कुछ डिप्टी सेक्रेटरी है, कुछ भी है। वो आदमी जब 50 साल 55 साल के होते हैं ना, उस समय वहां पहुंचता है, और वो सेक्रेटरी की जो पावर होगी वो 50 डीएम के बराबर होगी या ज्यादा ही होगी 50 डीएम से भी, है ना। तो एक समय के बाद आपके पास नॉमिनेशन होने लग जाते हैं कि आई डीएम बना, फिर एक और पोस्ट बना, फिर एक और बना, एक और बना, आफ्टर सम टाइम वो नॉमिनेशन होने लग जाता है। और नॉमिनेशन में संविधान के अनुसार IAS, आईपीएस, आईएफएस, आईआरएस जो भी सिविल सर्विस से क्लियर किया है वो सारे के सारे एलिजिबल है। IAS, आईपीएस, आईएफएस, आईआरएस सब एलिजिबल है। लेकिन सेक्रेटरी बनता कौन है आज की डेट में यार? आज की डेट में तुम गवर्नमेंट का डाटा उठा लो, और डिफेंस मिनिस्ट्री है आपके पास, होम मिनिस्ट्री है या फाइनेंस, जो भी मिनिस्ट्री है आपके पास, उन सबका सेक्रेटरी देख लो, ज्वाइंट सेक्रेटरी देख लो, आपको 98% लोग IAS मिलेंगे, 98% IAS मिलेंगे, जबकि एलिजिबल आपके पास बाकी सिविल सर्वेंट भी थे। आप इलेक्शन कमीशन का चेयरमैन ढूंढ लो, आपको IAS मिलेगा, जबकि आईपीएस भी बना सकते थे, आईएफएस भी बना सकते थे। तो ये पॉलिटिकल इंटरफेरेंस से रात की नींदें तो गायब होती हैं, लेकिन आफ्टर सम टाइम जब आपका पॉलिटिकल लिंक्स बनते हैं और आपका जब नॉमिनेशन वाली बात हो जाती है तो IAS को ही हम most of the time nominate करते हैं, जबकि औरों को भी कर सकते थे। आपको एक बताता हूं, सबसे फेमस IAS officer कोई बताओगे आज तक के भारत के इतिहास का सबसे फेमस IAS officer कौन है? सबसे फेमस IAS officer कौन है आज तक के भारत के इतिहास का, कोई बताएगा? जल्दी से, जल्दी से, सबसे फेमस IAS officer कौन है?
सबसे फिर डाबी मैम, अरे यार फिर फिर एक तो आजकल के ज़माने में सोशल मीडिया इतना ज़्यादा हो गया है कि जो पॉलिटि आपको जो भी IAS ऑफिसर, मैं अभी चार पांच के नाम नहीं लेना चाहता हूँ, अच्छा काम कर रहे होंगे, लेकिन क्योंकि तुम्हें वो यूट्यूब में दिखते हैं, लेकिन चंद्रमौली एक बार व्हाट्सएप देखना, क्योंकि तुम्हें वो यूट्यूब में दिखते हैं, क्योंकि वो तुम्हें वो यूट्यूब में दिखते हैं, क्योंकि तुम्हें वो सोशल मीडिया में दिखते हैं, तो तुमको लगता है बस वही काम कर रहे हैं। जबकि बहुत सारे IAS ऑफिसर ऐसे भी हैं जो गुमनाम हैं, जो सोशली इतने कनेक्ट नहीं है, जो अपनी यूट्यूब की वीडियो नहीं बनाते कोई अच्छा काम करते हुए, वो भी बहुत सारे अच्छा काम कर रहे हैं। मैं ये नहीं कर रहा हूँ कि जो सोशल मीडिया पे हैं वो अच्छा काम कर रहे हैं, या जो अपनी वीडियो बनाते हैं वो अच्छा काम नहीं कर रहे हैं, वो भी कर रहे होंगे, लेकिन ऐसे भी बहुत सारे लोग हैं गुमनाम जो अपने काम कर रहे हैं और वो इतना ज़्यादा उस पर नहीं है। ठीक है, सुनो अब दोस्तों, साथियों, कमांडोज, चैंपियन, सबके सब सुनना। बहुत सारे IAS ऑफिसर बहुत अच्छे हैं, जैसे बच्चे कुछ कुछ नाम लिख रहे हैं, मैं नाम नहीं लेना चाहता हूं यहाँ पर, ठीक है, मैं एग्री कर रहा हूं सबकी अपनी, किसी को विराट कोहली अच्छा लग सकता है, किसी को रोहित शर्मा अच्छा लग सकता है, लेकिन एक IAS ऑफिसर आज से बहुत साल पहले, आज से लगभग 30-35 साल पहले की बात है, केरला के थे, जिनका नाम था टी एन सेन। हो सकता है मैं सही से प्रोनाउंस नहीं कर पा रहा हूं, टी एन सेन होगा या टी एन सेशन होगा, अभी आसानी से प्रोनाउंस करने भावनाओं समझो। और मैं आज वो रिटायर होके भी इतने साल हो चुके होंगे, आज भी बता रहा हूं कि one of the famous IAS officer हैं वो, रैंक वन रैंक टू, ऐसी कोई इनकी रैंकिंग तो नहीं निकाली जाती है किसी कंपनी के द्वारा, फिर भी मैं बता रहा हूं कि one of the most famous IAS officer हैं। और इलेक्शन कमीशन होने थे और उनको इलेक्शन कराने थे, उन्होंने कोई डेट बता दी थी कि भाई इस डेट पे इलेक्शन करा दो, लेकिन सारी पॉलिटिकल पार्टीज या मोस्ट ऑफ पॉलिटिकल पार्टीज उसके विरुद्ध थी कि यार उस डेट पे नहीं होना चाहिए, नहीं तो हमारा नुकसान हो जाएगा। कोई चीज पास होने वाली थी संसद में, उस पास होने के बाद अगर हो, वो चीज पास होने के बाद अगर सेशन हो तो हमारे को वोट कम से कम तीस परसेंट बढ़ेंगे। और हारने और जीतने वाली पार्टी में मैक्सिमम समय सीट्स में चाहे वो सफाया हो जाता है, इसके सत्तर की सत्तर सीट इसने ले ली, इधर जीरो ले ली, या यूपी में अस्सी परसेंट सीट एक पार्टी ने ले ली, दूसरे ने बीस ले ली, लेकिन अगर आप वोट परसेंटेज में देखोगे तो आपको वोट परसेंट में पांच या छह परसेंट ज्यादा डिफरेंस नहीं दिखेगा। हाँ, सीटों में हो सकता है कि अस्सी परसेंट सीट इसने ले ली, बीस परसेंट, लेकिन vote percentage of total population में देखोगे तो पांच परसेंट एक को पार्टी को पैंतीस परसेंट वोट मिले होंगे, एक को तीस परसेंट वोट मिले होंगे। आप समझना दोस्तों इस बात को, सभी के सभी आपके कुछ और हो सकते हैं, नाम भी बच्चे लिख रहे हैं, मैं लेना नहीं चाह रहा हूं अभी पब्लिक प्लेटफॉर्म में नाम, लेकिन टी एन सेन एक IAS ऑफिसर थे, उन्होंने कहा कि इस डेट पे होगा। उस समय जो रूलिंग पार्टी थी उसके सपोर्टर थे, मैं अभी पार्टी का नाम भी नहीं लेना चाहता, उसने कहा कि नहीं उस पर नहीं होगा, उस डेट पे नहीं होना चाहिए, क्योंकि हमारा तो बिल उस समय पास होने वाला है, उस बिल के पास होने के बाद तुम करोगे तो हमारे वोट में बहुत ज्यादा वृद्धि होने वाली, इस पे नहीं, उसमें बहुत ज्यादा पॉलिटिकल प्रेशर बना दिया, बहुत ज्यादा पॉलिटिकल प्रेशर कि नहीं बना। और वो बहुत ही ईमानदार, बहुत ही बहुत ही ऑनेस्ट IAS ऑफिसर थे। उन्होंने कहा कि नहीं इस डेट पे होना चाहिए, जो मेरे को जितनी भी समय आ रहा है, अगर तुम किसी और डेट पे करोगे तो खर्चा बहुत ज्यादा होगा, वो टैक्स वैक्स तुम वसूलोगे, वो सही नहीं है। बहुत पॉलिटिकल प्रेशर बनाया कि तेरे को चेयरमैन से हटा देंगे, इलेक्शन कमीशन का चेयरमैन है तो तेरे को हटा देंगे। उसके बाद वो जब फ्रस्ट्रेट हो गया, वो बाहर पब्लिक पे आया, प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाया उसने, पब्लिक प्रेस कॉन्फ्रेंस, और कहा कि I am childless IAS officer, जो करना है कर लो, मैं इसी डेट में इलेक्शन कराऊंगा। और दोस्तों उसी डेट में इलेक्शन हुआ। ये एक पावर होती है IAS ऑफिसर की। उसने बाहर आके कह दिया था पब्लिक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि I am childless IAS officer. समझ रहे हो उस बात का मतलब? मेरा कोई बच्चा बच्चा नहीं है जिसको किडनैप करके तुमको धमका दोगे, मेरे को कोई प्रेशर में काम करा दोगे। I am childless IAS officer, बहुत ही बहुत ही फेमस स्टेटमेंट है। उस समय मेरे ख्याल से आप में से मैक्सिमम लोग पैदा भी नहीं हुए होंगे कि चाइल्डलेस IAS ऑफिसर हूं। ठीक है, तो ये एक पावर होती है आपके पास। ठीक है, तो अब देखो, अब आपको बहुत सारे लोग बताएंगे, मैंने पहले कहा था मैं बायस व्यू दूंगा कि क्लास वन ऑफिसर होता है, engineering services भी सिविल सर्विसेज भी, दोनों का पे लेवल टेन होता है, सब कुछ सही है, ईएस ऑफिसर है, पे लेवल टेन है, लेकिन लेकिन जो मैं रिसर्च किया है, अपने पिताजी से भी पूछा हूं, ये वाला पे लेवल आफ्टर मैक्सिमम टाइम थर्टीन पे लेवल इलेवन ट्वेल्व थर्टीन फोर्टीन तक पहुंच पाएगा, मैक्स रेयर केस में, रेयरेस्ट केस में फिफ्टीन सिक्सटीन तक पहुंचेगा। लेकिन जो सिविल सर्विस वाला होता है ना, ऑल्दो शुरुआत में दोनों क्लास वन ऑफिसर हैं, ऑल्दो शुरुआत में दोनों की पे सेम है, ऑल्दो शुरुआत में दोनों पे लेवल टेन पे आते हैं, लेकिन ये वाला विद इन विद इन आप अगले कुछ बीस पच्चीस सालों में आपके पास पे लेवल फिफ्टीन या पे लेवल सिक्सटीन तक भी जाएगा। पे लेवल फिफ्टीन और पे लेवल सिक्सटीन तक भी जाएगा। मैंने अपने पिताजी से नाम भी पूछा था, क्या बोलते हैं उसको, मैं एक बार आपको नाम बता देता हूँ उसका। आपके पास कहाँ गया, कहाँ गया, दो मिनट दो यार, पापा ने मेरे को नाम बताया था। रेयरली वो उस पर जा, कहाँ गया, कहाँ गया फैमिली ग्रुप, वो आपको हाँ H A G higher administrative grade तक जाता है, एच ए जी तक ये जाएगा। हायर एडमिनिस्ट्रेटिव ग्रेड मतलब अलग अलग ग्रेड बन रखे हैं क्लास वन ऑफिसर के भी, तो सबसे ऊपर वाला ग्रेड है एच ए जी जो सेक्रेटरी लेवल तक होगा। तो ये वाला रेयरेस्ट केस में वहां पे जा पाएगा। लेकिन engineering service का एक फायदा है, अभी जो रेलवे ने मर्ज किया है ना, देखो रेलवे का सबसे ऊपर वाला पोस्ट कौन है, चेयरमैन। देखो बहुत सारे लोग आईआरएमएस से भी चिढ़ रहे होंगे, आईआरएमएस से बहुत सारे लोग चिढ़ रहे होंगे, पोस्ट नहीं आ रही, ये नहीं आ रही, वो नहीं, एग्री एग्री, मैं आप सबके साथ हूं उसमें। लेकिन एक चीज आपको बताता हूं, देखो चेयरमैन कौन बनेगा, चेयरमैन कौन बनेगा। अब जो शुरुआत में जेई लेवल पर रिक्रूट होगा वो तो चेयरमैन नहीं बनेगा, वो कितनी भी फास्ट प्रमोशन ले ले, कितना भी अच्छा काम कर ले, कितनी भी कम एज में आया हो, वो तो चेयरमैन नहीं बनेगा। चेयरमैन कौन बनेगा, जो फर्स्ट समय पे क्लास वन ऑफिसर पे आया है। जेई वाला कितना भी अच्छा काम कर ले, कितनी भी जल्दी प्रमोशन ले ले, कितने भी एग्जाम पास कर ले, कितनी भी कम एज में आया हो, चेयरमैन नहीं बन सकता कभी भी। जनरल कौन बनेगा भाई, जनरल कौन बनेगा आर्मी का, जो लेफ्टिनेंट जब सोलह साल की उम्र में जो लेफ्टिनेंट बन गया या अठारह साल की उम्र में लेफ्टिनेंट बन गया है। एयरफोर्स का एयर चीफ मार्शल कौन बनेगा, जो शुरुआत में कमीशन लेके फ्लाइंग ऑफिसर या फ्लाइंग लेफ्टिनेंट बन गया है। ऐसे एडमिरल कौन बनेगा नेवी का, जो सेलर बन गया है। उस तरीके से रेलवे का चेयरमैन कौन बनेगा, जो शुरुआत में क्लास वन पोस्ट में आया, वो चाहे engineering services सिविल से आया हो, पहले की बात कर रहा हूं, इंजीनियरिंग सर्विस मैकेनिकल से आया हो, इंजीनियरिंग सर्विस इलेक्ट्रिकल से आया हो, इंजीनियरिंग सर्विस इलेक्ट्रॉनिक्स से आया हो, वो चाहे एक और एग्जाम होता था Indian railway traffic services civil service के थ्रू होता है, जिसमें सिविल सर्विस में जिसका सौ रैंक आ गया, पचास रैंक आया, वो तो IAS ले लेगा, एक सौ बीस रैंक आ गया आईपीएस ले लेगा, जिसका छह सौ रैंक आया वो इंडियन रेलवे ट्रैफिक सर्विस लेता था। तो engineering services वाले सिविल मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स, चाहे वो स्टोर हो चाहे वो आपके पास फील्ड हो, या एक इंडियन रेलवे ट्रैफिक सर्विसेज होता है सिविल सर्विसेज से। एक पहले एससीआर एग्जाम होता था आज से बहुत साल पहले, स्पेशल क्लास रेलवे अप्रेंटिस, उसमें ट्वेल्थ के बाद वो मैकेनिकल इंजीनियरिंग कराते थे, तीस तीस सीट रहती थी कपूरथला में, और वो फिर क्लास वन ऑफिसर बना देते थे। तो इन सब चीजों से क्लास वन ऑफिसर जा सकते हैं रेलवे में। लेकिन अब क्या हुआ है कि सारी की सारी चीजों को, चाहे वो Engineering Services से क्लास वन ऑफिसर बन रहा था, चाहे वो एससीआरए से बन रहा था, चाहे वो सिविल सर्विस के इंडियन रेलवे ट्रैफिक से बन रहा था, सबको मर्ज कर दिया गया है। तो जहां पर वो हम चेयरमैन वाली पोस्ट लेने के लिए या हम हायर पोस्ट लेने के लिए ये वाले आगे निकल जाते थे और पंद्रह सोलह वाला पे लेवल ले लेते थे, एचएजी ले लेते थे, हायर एडमिनिस्ट्रेटिव ग्रेड, ये वाले नहीं ले पाते थे। लेकिन रेलवे में अब सब इक्वल हो गया है, इंडियन रेलवे आईआरएमएस के बाद सब इक्वल हो गया है। तो अब टेक्निकल वाले को भी उतनी अपॉर्चुनिटी मिलेगी जितनी सिविल सर्विस वाले को मिलती है। तो रेलवे में मैं कह सकता हूं कि फायदा हो गया है। दोस्तों सेशन को लाइक और शेयर करते रहना सबके सब। अच्छा, अब मैं जॉब प्रोफाइल की बात करूं तो जॉब प्रोफाइल में अभी ये सब तो चल ही रहा था, ये टेक्निकल काम करेगा, ये एडमिनिस्ट्रेटिव काम करेगा, इसका पॉलिटिकल इंटरफेरेंस नहीं रहेगा, इसका पॉलिटिकल इंटरफेरेंस रहेगा, प्रेशर रहेगा, लेकिन उसका फायदा भी होता है। फिर आगे जाके रिकमेंडेशन होती है, इलेक्शन कमीशन का चेयरमैन बनाना है, राज्यसभा का मेंबर बनाना है, तो वहां पे फायदा भी होता है। ठीक है, ये पे लेवल टेन पे ज्वाइन करेगा, ये भी पे लेवल टेन पे ज्वाइन करेगा, दोनों ही क्लास वन ऑफिसर होंगे, दोनों ही गेस्ट ऑफिसर होंगे, लेकिन ये ट्वेल्व थर्टीन फोर्टीन तक जाएगा, ये फिफ्टीन सिक्सटीन तक बहुत आसानी से पहुंचता है, एचएजी लेवल पे पहुंचेगा और रेयरली एचएजी लेवल पे पहुंचेगा। ठीक है, पॉलिसी मेकर होगा। इसके बाद अगर मैं IAS की बात करूं तो उसको चौबीस साल लग जाएंगे, चीफ, चीफ, चीफ इंजीनियर की बात करूं या एचएजी वाले पोस्ट की बात करूं, लेकिन ये वाला आदमी सोलह साल में ही बन जाता है भाई, धूम मचा, सोलह दस नहीं है, सोलह है, सोलह साल में वो ज्वाइंट सेक्रेटरी लेवल पे पहुंच जाता है। अरे पहले साल तो डीएम बन गया, डीएम तो वो जिला जिला खेल लो पच्चीस तीस हजार लोगों के साथ। ठीक है, इसके बाद ये आपके रेयरली नीचे एचएजी स्केल पहले मैंने आपको बता दिया, वो एचएजी स्केल पे आसानी से पहुंच जाता है कुछ सालों बाद ही। अगर मैं बात करूं अब कि या आप ईएससी की तैयारी करते हो तो किस किस एग्जाम को आपको फायदा होगा, सिलेबस किस किस से मैच करता है, गेट से, पीएसयू जो अपना खुद का एग्जाम लेती है उनसे, स्टेट सर्विस से, स्टेट पीएसयू से, बार्क से, बीआईएस से, एसएससी जेई से। ठीक है, ये स्टेट आपके पास सर्विसेज हैं। अगर आप ईएससी की तैयारी करते हो या गेट की तैयारी करते हो तो इन सब की तैयारी ऑटोमेटिकली हो रही है। वो वही वाली बात होगी जब मैं ग्यारहवीं बारहवीं में आईटीजेई की तैयारी करते थे तो बिट्स पिलानी की या स्टेट सर्विस कमीशन की ऑटोमेटिकली तैयारी होती रहती थी। और अगर मैं सिविल सर्विस की तैयारी करूं, आपके पास IAS नहीं है, इंडियन फॉरेस्ट सर्विसेज एक होता है, वो भी क्लास वन ऑफिसर होता है, उसकी तैयारी या उसका सिलेबस ऑलमोस्ट मैच कर जाएगा। हालांकि इसमें कुछ साइंस वाली चीजें एक्स्ट्रा आती हैं, पर मैं ये नहीं कह रहा हूं कि हंड्रेड परसेंट मैच कर जाएगा, बहुत हद तक मैच कर जाएगा। स्टेट पीएससी इंजीनियर वाले नहीं, असिस्टेंट इंजीनियर वाले नहीं, स्टेट पीएससी वो आरएएस वाले, राजस्थान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज या हिमाचल एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज या यूपी एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज, उनके मैच कर जाएंगे। असिस्टेंट कमांडेंट का एग्जाम होता है <coughs> सीआरपीएफ वगैरह में, उसका मैच कर जाएगा। सीजीएल का मैच कर जाएगा, ऑल्दो सीजीएल क्लास वन पोस्ट नहीं है। डबल ए के कुछ एग्जाम्स होते हैं, डबल ए भी आपके पास एक गेस्ट ऑफिसर पोस्ट है, उसका मैच कर जाएगा। लेकिन आपको ये बता दूं कि मैच करने का जो टेंडेंसी है या जो इंटरसेक्शन वाला है वो यहां पे ज्यादा रहता है। मतलब यहाँ पे गेट IAS पीएसयू इसका जो टेक्निकल है वो छियानवे परसेंट या पचानवे परसेंट मैच कर जाएगा, लेकिन यहां वाले का हो सकता है कि सत्तर परसेंट ही मैच करे। ठीक है, चौबीस साल तक वो कह रहे हैं जिंदा ही नहीं रहेंगे, IAS को चेयरमैन बना देते हैं। Pressure cooker is whistling, okay pressure cooker ऐसे विसल करता है, मेरे को लगता है पता नहीं आज चिकन विकन क्या बन रहा है। अभी आप लोगों को भी आवाज आई होगी ना, एक बच्चा लिख रहा है प्रेशर कुकर इज विस्लिंग, कि आज पता नहीं क्या चिकन विकन क्या बनेगा, फिर वहां जाके देखते हैं तो टिंडे बनते हैं, ठीक है। वो उल्टा चढ़ाते और हैं बाहर सिटी में जाके, मेरा जो स्टूडियो एकदम किचन के बगल में ही है, चढ़ाते और सीटी बज रही है, सीटी बज रही है, आज तो कटा है मुर्गा, फिर वहां टिंडे ही बने। ओके, अब मैं आपके पास थोड़ा सा कट ऑफ वट ऑफ की भी बात कर दूं, ठीक है। आपके पास यहाँ दोनों में ही इंडियन चाहिए, इस वाले के लिए आपके पास जो एग्जाम चाहिए ना Engineering Services के लिए, Engineering Services के लिए आपके पास जो चाहिए वो इंजीनियरिंग ग्रेजुएट चाहिए, लेकिन यहाँ पे इसके लिए कोई भी ग्रेजुएट चलेगा, B A, B S C, B com, L L B, B B A, कोई भी चीज़ चलेगा, ठीक है। यहाँ यू सिविल सर्विसेज के लिए यहाँ पे 21 से 30 साल चाहिए, यहाँ पे 21 से 32 साल चाहिए। अच्छा, इसके बाद अगर मैं बात करूँ ना, यहाँ पर नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स नहीं है। Engineering Services आप जब भी 21 से 30 साल के बीच में जितनी बार एग्जाम देना है दो, एज लिमिट के अंदर होना चाहिए। यहाँ पे नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स है चाहे 6 या कुछ ऐसा है, वहां पे नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स की कुछ दिक्कत है कि आप इतने पेपर दे सकते हो। देखिए दोनों ही क्योंकि क्लास 1 ऑफिसर है तो दोनों ही यूपीएससी लेंगे। उसके बाद फीस में इतना जाने की जरूरत नहीं है, 100-200। ये भी 3 स्टेज में होता है, प्रीलिम्स, मेंस और पर्सनैलिटी टेस्ट। ये भी 3 स्टेज में होता है, प्रीलिम्स, मेंस और पर्सनैलिटी स्टेज, ठीक है। सिलेबस वास्ट है यहाँ का, यहाँ का सिलेबस सिर्फ आपके पास इंजीनियरिंग सर्विस का सिलेबस सिर्फ टेक्निकल है। यहाँ पे आपके पास प्रीलिम्स में एक पेपर होता है जीएस का और एक होता है सी सेट एप्टीट्यूड का। सो सी सेट सिर्फ क्वालिफाई करना है, उसका मार्क्स आगे जाके काउंट नहीं होगा, लेकिन जीएस पेपर में आपकी इंडिविजुअल कट ऑफ निकलती है, ठीक है। इसके बाद आपके पास यहाँ इंजीनियरिंग सर्विस में पहला पेपर जो प्रीलिम्स होगा वहां पे जनरल स्टडीज और इंजीनियरिंग एप्टीट्यूड एक पेपर होगा, और एक आपके पास इंजीनियरिंग डिसिप्लिन का पेपर होगा। सिविल वाला सिविल से दे रहा होगा, मैकेनिकल वाला मैकेनिकल से दे रहा होगा। मेंस में यहाँ पे 9 पेपर्स होते हैं, जीएस, लैंग्वेज, ऐसे वो सब मिला के। यहाँ पे मेंस में 2 पेपर होंगे, 2 कौन से, जैसे मैं सिविल इंजीनियर हूँ तो आधे सब्जेक्ट एक पेपर में, रिमेनिंग आधे सब्जेक्ट दूसरे पेपर में। जॉब नेचर क्या है, ये पब्लिक डीलिंग वाला काम होगा, यहाँ पे पब्लिक डील से इतना काम नहीं करना है। जॉब नेचर क्या है, इसको पॉलिसी एग्जीक्यूट करनी है, बता दिया कि पुल बनाना है, मेट्रो बनानी है, वो बनाएगा, पर मेट्रो बनानी है या नहीं बनानी है ये कौन बताएगा, सिविल सर्वेंट। रोड क्या बनानी है, रोड का मटेरियल कैसा होना चाहिए, ये ये बताएगा, लेकिन रोड बनानी भी है कि नहीं बनानी है वो सिविल सर्वेंट बताएगा भाई। मेट्रो बनानी भी है कि नहीं बनानी वो ये बताएगा। अच्छा मेरे को मेट्रो 5 डब्बे वाली बनानी है, 6 डब्बे वाली बनानी है, 7 डब्बे वाली बनानी है, वो टेक्निकल काम है, वो फिर ये वाला आदमी बताएगा, ठीक है। प्रिपरेशन यहाँ पे 7 से 8 महीने में ये से निकाल लोगे भाई, ईमानदारी से बता रहा हूँ, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा लंबा समय चाहिए होता है, 10 से 12 समय। एवरेज नंबर ऑफ वैकेंसीज 500 हजार, लेकिन वो बहुत ज्यादा चेंज भी होती है आजकल, तो थोड़ी सी कम भी हो गई है। ओके, रेहान अहमद सर को लाओ स्ट्रक्चर सब्जेक्ट के लिए। ओके प्रणव लग रहा है मेरे कॉलेज की बात कर रही है, ठीक है। कट ऑफ की बात करूं, ये लेटेस्ट कट ऑफ है भाई आपके पास 2021 की लेटेस्ट है, 22 का एग्जाम नहीं हुआ है अभी, ठीक है, तो उसके कट ऑफ नहीं है आपके पास। 21 का आपके पास 500 में से 249 सिविल की बात कर रहा हूँ, मैकेनिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स में 10-15% का वेरिएशन है, और 1300 में से 804, 1300 में से 804। और यहाँ पे कट ऑफ आपके पास ये है, प्रीलिम्स के लिए इतनी, मेंस के लिए इतनी और फाइनल इतनी, 2025 या 2050 में से 944 मार्क्स, ये आपके पास कट ऑफ है। ठीक है, तो दोस्तों टेलीग्राम पर आप मेरे को ज्वाइन कर सकते हैं सिविल बाय अभिनव सर पर। एक बार, अ, सारे के सारे बच्चों को मैं एक बार टेलीग्राम लिंक फिर से दे देता हूँ। सिविल बाय अभिनव सर पर आप मेरे को ज्वाइन कर सकते हैं। जितने भी क्लास के लिंक्स होंगे, जितनी भी पीडीएफ्स होंगी, जितनी भी मैं इंपॉर्टेंट सेशन लेने वाला होऊँगा, वो सबका पीडीएफ मैं वहाँ पे आपको दे दूंगा, वो सबका पीडीएफ मैं आपको वहाँ पर दे दूंगा। ठीक है दोस्तों, इसके बाद एक आज ही 10:30 पीएम पर वापस मैं आऊँगा यूट्यूब पर और एक ट्रिक बताने वाला हूँ। छोटा सा सेशन होगा जहाँ पे मैं फ्लो प्रोफाइल का एक ट्रिक बताऊंगा। ओके, जोशी सर का भी कल एक सेशन है जहाँ पे ऊंची बिल्डिंग के बारे में बताएंगे, लॉन्ग बिल्डिंग्स के ऊपर। ये शायद 8 पीएम पर होगा। और 9 पीएम पर, 9 पीएम पर क्या होगा, 9 पीएम पर वो लॉन्च होगा जिसमें मैं और चंदन सर आएंगे आपके पास और बताएंगे कि 50 मार्क्स सीरीज में किस तरीके से आपकी हेल्प हो पाएगी और नेक्स्ट 200 डेज का प्लान भी। दोस्तों सेशन कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में बिल्कुल बताइएगा। ठीक है, you are such a nice class, thank you for such a nice class. IAS IAS होता है, बिल्कुल IAS IAS होता है। मैंने सब पहले ही आपको बता दिया क्या चुनना है क्या नहीं चुनना है, आप समझ जाइए। लेकिन एक और चीज़ मैं आपको बताता हूँ बहुत ईमानदारी से कि engineering services का एग्जामिनेशन आप पढ़ रहे हैं, आप मेहनत कर रहे हैं, तो रिजल्ट आना उसके प्रोपोर्शनल होगा। सिविल सर्विस में ये नहीं कह रहा हूँ कि नहीं मेहनत करने वाले का भी हो जाएगा, लेकिन सिविल सर्विस में कई, कई बार ऐसा भी होता है कि बहुत ज़्यादा मेहनत आप कर रहे हैं लेकिन वो मेहनत आपने सही डायरेक्शन में नहीं करी, तो हो सकता है आंसर राइटिंग तो आंसर तो सीख लिया सबका, लेकिन आंसर राइटिंग स्किल नहीं सीखी, हो सकता है सिविल सर्विस में आप रह जाओ। और engineering service में सिर्फ कॉन्सेप्ट आते हैं, मतलब श्योर शॉट हो कि सिलेक्शन होना है, लेकिन यहाँ पर सिर्फ आंसर आने से सिविल सर्विस से आप श्योर शॉट नहीं हो सकते, क्योंकि वहां पे आंसर के साथ साथ उसकी राइटिंग स्किल्स भी अच्छी होनी चाहिए, ऐसे भी अच्छा होना चाहिए। बस सिविल सर्वेंट वाला जो बंदा होगा जो क्लियर होकर आएगा ना, वो सब चीज में अच्छा होगा, वो करंट अफेयर्स में भी अच्छा होगा, वो जीएस में भी अच्छा होगा, वो वे ऑफ डिलीवरी में भी अच्छा होगा, वो अपनी बातों के कहने के फ्लो में भी अच्छा होगा कि किस बात को पहले कहना है, किसको बाद में कहना है, कितना पूर्ण विराम देना है, कितना आपको हल्का सा विराम देना है, वो सब उसे पता होगा। ओवरऑल पर्सनैलिटी होगी सिविल सर्विस वाले की। ये वाले बंदा engineering service वाला सिर्फ टेक्निकल का काम होगा। बिल्कुल बिल्कुल, सिविल ऑप्शनल आजकल बहुत चलने लग गया है, सिविल ऑप्शनल या सिविल नहीं कोई भी ऑप्शनल, मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल आजकल बहुत चलने लग गया है। तो दोस्तों <clears throat> बिल्कुल एक और काम, अगर मैं आप देखो, मैं हालांकि मैंने कहा था कि मैं राय नहीं देना चाहता हूं, स्टिल अगर आप मेरे से राय पूछो तो मैक्सिमम बच्चों के लिए, मैं हर बच्चे की बात नहीं कर रहा हूं, आप IAS की तैयारी करके या पीएसयू की तैयारी करके एक चीज आप ले लो, सिक्योर कर लो अपना जॉब। उसके बाद आप फिर, क्योंकि आप ऑलरेडी बहुत अच्छा पोजीशन ले चुके हो क्लास 1 ऑफिसर गेस्ट ऑफिसर का, फिर आप IAS का तैयारी कर सकते हो, तो प्रेशर नहीं होगा। क्योंकि कई बार क्या होता है कि IAS आपका पहले या दूसरे अटेम्प्ट में नहीं निकले और शुरुआत में ही आप IAS की तरफ जा रहे हैं, तो हो सकता है कि 1 2 3 साल लग जाए, उसके बाद आप पेशेंस लेवल लूज करने लग जाओ और फिर एंड रिजल्ट कुछ हो ही ना।
मेरा पर्सनल रिकमेंडेशन है ये कि आप IAS, पीएसयू, स्टेट सर्विस का एक जॉब लेकर आप सिक्योर कर लो अपनी लाइफ, उसके बाद IAS की तैयारी कर सकते हो। लेकिन कोई एक ऐसा बच्चा है जिसका ऑलरेडी बहुत अच्छा बिजनेस है घर में, जिसको सिक्योरिटी की जरूरत नहीं है, या कोई दूसरा बच्चा है जो शुरुआत से ही जीएस वगैरह उसका बहुत अच्छा था, उसका आंसर राइटिंग स्किल अच्छा था, उसका एसे बहुत अच्छा था, वो शुरुआत से ही कॉन्फिडेंट है, ऑल्दो उसके पास श्योरिटी नहीं भी है, तो डायरेक्ट भी वहां जा सकता है। यहां डायरेक्ट कौन जा सकता है तैयारी करने, वापस बोल रहा हूं, या तो जिसके पास एक सॉलिड बैकग्राउंड है, जिसको ये सब चीज की जरूरत चाहिए ही नहीं है, सॉलिड बैकग्राउंड है, मतलब बिजनेस है अच्छा खासा, फाइनेंशियली कोई दिक्कत नहीं, सॉलिड बैकग्राउंड है, या जिसका सॉलिड बैकग्राउंड है एजुकेशन का कि उसको ऐसे आंसर राइटिंग स्किल, उसकी कम्युनिकेशन स्किल बहुत अच्छी है, उसको हल्का सा एक फिनिशिंग टच चाहिए, वो क्लियर कर जाएगा एक या दो साल में, वो डायरेक्ट यहां जा सकता है। अदरवाइज जिसको वो कॉन्फिडेंस नहीं है या जिसको बैकअप चाहिए, वो एक बार ये करके सिलेक्ट हो जाए और उसके बाद मैं IAS में फिर कहेगा सर मैं यहाँ क्यों जाऊँ यहाँ के लिए, तो आप यहाँ सिविल ऑप्शन ले सकते हैं ना। आजकल सिविल का स्केल अच्छा चल रहा है, अच्छा चल रहा है मतलब वहाँ पे भी अच्छे मार्क्स दिए जा रहे हैं, तो आप यहाँ पे आ सकते हैं। ओके, कैसा लगा सेशन यार, सब कमेंट बॉक्स में बता देना कैसा लगा सेशन, एक बार सब कमेंट बॉक्स में बता देना यार। और, और भी आपके कोई डाउट होंगे तो प्लीज आप कमेंट बॉक्स में लिखना, I will be more than happy to revert you there. Yuvraj thank you. ठीक है, आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं और कोई डाउट होगा तो मेरे साथ टेलीग्राम पर सिविल बाय अभिनव सर पर भी पूछ सकते हैं। Thank you guys, take care, see you soon, thank you all.